Hello guys, welcome to Current Affairs Funda. दोस्तों आपको बता दूं SBI की ओर से बहुत बड़ा Master STROKE है। यहाँ पर आप इसको बहुत ध्यान से समझना कि एक्चुअल न्यूज है क्या। देखो अभी क्या है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसने SBI को अप्रूवल दिया है वो अपने ऑपरेशन सपोर्ट Subsidery को सेटअप कर सके। तो ये एक इनिशियल अप्रूवल है। और अभी जो SBI के चेयरमैन हैं दिनेश कुमार खारा, इन्होंने एक स्टेटमेंट में कहा कि जो हमारा कॉस्ट टू इनकम रेशियो है हम इसको कम करना चाहते हैं और इसी वजह से इस तरीके का जो प्रपोजल है वो हमने अभी यहां पर किया है। अभी क्या है कि ये एक पायलट प्रोजेक्ट की तरह होगा, कुछ जगह पर ही इसको लाया जाएगा। देखो आप थोड़ा सा ध्यान से समझना कि बैंक का एक बहुत बड़ा हिस्सा वो एम्प्लॉय की सैलरी में जाता है। तो अभी जो ये Subsidery बनाई जा रही है इसमें क्या होगा कि स्टाफ को एक तरीके से आउटसोर्स किया जाएगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना कि जो ऑफिसर कैडर है ना उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं होगी, क्योंकि आरबीआई का भी कहना है कि आप इस चीज का ध्यान रखें जो इनिशियल लेवल का जो स्टाफ होगा उसको ही ये लोग यहाँ पर रिक्रूट करेंगे थर्ड पार्टी के फॉर्मेट में और उससे SBI में काम कराएंगे, ठीक है। तो अभी ये कुछ रीजंस में हमें देखने को मिलेगा। एक चीज मैं आपको बता दूं, उनके वर्ड टू वर्ड क्या थे, we are setting up an operation support subsidiary, it is intended to address the concern related to the cost to income ratio, ठीक है। और ये प्रिंसिपल अप्रूवल मिल गया है। तो देखो अल्टीमेटली पूरी जो न्यूज है वो ये है कि SBI का जो कॉस्ट इनकम रेशियो है वो लगभग 53.3 है, ठीक है। तो अभी इसको ये लोग कम करके लगभग 35 टू 40 के आसपास में लाना चाहते हैं, ठीक है। और जो रूटीन जॉब्स हैं वो can be done by the subsidiary, सीधा सीधा जो कोर फंक्शंस हैं वो यही हैं, ठीक है। और इन्होंने कहा कि we are finalising the structure but it will be more technology and some people technology supporting people on ground, ठीक है। तो देखो यार ये तो सीधी सीधी बात है कि SBI बहुत बड़े अलग अलग फॉर्मेट में जो चेंजेस हैं वो करता आता है। यहाँ पर आप ऐसा मानकर चलें कि जो क्लेरिकल कैडर की रिक्वायरमेंट है वो आने वाले समय में इसी फॉर्मेट में होगी और इनको इनको कम सैलरी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो अभी जो 2022 का रिक्रूटमेंट आने वाला है तो इसके ऊपर तो कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है। जूनियर एसोसिएट ये बिंदास आएगा और ऑफिसर्स हैं वो आते रहेंगे, ठीक है। एक चीज और यहाँ पर ध्यान रखना कि कुछ सर्कल्स हैं वहां पर ही केवल ये वाली चीज रहेगी और आगे आने वाले टाइम पर इसको और बड़े लेवल पर एडवांस किया जाएगा, ठीक है। एक चीज और यहाँ पर क्लेरिफाई इन्होंने की है, इन्होंने कहा है not many lenders in the public sector operate with a subsidiary to handle the bank's non core functions which the model is quite popular with private banks. तो देखा आपने प्राइवेट बैंक में ये वाली चीज बहुत ज्यादा पॉपुलर रहती है। तो यही चीजें यहाँ पर भी जो रिवैम्प हैं वो यहाँ पर भी अलग अलग सुधार हैं वो यहाँ पर किए जा रहे हैं, जिससे कि जो इनकी कॉस्ट इफिशियंसीज हैं इनको इम्प्रूव किया जा सकेगा। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये एक तरीके से आने वाले टाइम पर आप देख पाएंगे कि SBI क्लेरिकल में जो रिक्रूटमेंट है वो एक तरीके से आप अप्रेंटिस समझ लो या फिर आप ऐसा समझ लो कि एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर या फिर किसी अदर फॉर्मेट में जिसमें कम सैलरी के साथ में उनसे वही काम कराया जा रहा है जो आज के समय में एक परमानेंट बंदा कर रहा है, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली यही चीज़ है। बाकी एक बार और इसके ऊपर इन्फॉर्मेशन आएगी तभी हमें क्लेरिफिकेशन और मिल पाएगा, बट अभी इनिशियल फेज पर जो जानकारी है वो यही आई है कि Subsidery का काम होगा कि जो इनका स्टाफ ऑपरेशंस हैं उनके लिए करना, ठीक है। तो यही चीज़ें अभी देखने को हमें यहाँ पर मिली हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, जैसे कि लोन मैनेजर हो गया, लोन अप्रूवल करने के लिए ऑफिसर्स हो गए, ये सारे Subsidery के थ्रू नहीं होंगे। इसके लिए प्रॉपर जो SBI का चैनल है वो इनका सीआरपी है, वही रिस्पॉन्सिबल होगा और वो इन सारी चीज़ों को करेगा, ठीक है। तो बाकी आप लोगों को क्या लग रहा है, प्लीज़ अपने कमेंट सेक्शन में इनपुट जरूर दें। देखो साथ में एक चीज़ तो क्लियर है कि इस बार जो SBI जे आएगा, SBI पीओ आएगा, ये रिक्रूटमेंट तो होंगे, बट आने वाले टाइम पर जो Subsidery ऑपरेशन है ये गाइस आने वाले टाइम पर हमें देखने को मिलेंगे। तो यही एक इनिशियल फेज पर अभी अप्रूवल मिला है SBI को, जो SBI अलग अलग सर्कल्स में इंप्लीमेंट करेगा भी। Thank you guys.